नमस्कार बहुत स्वागत है आपका अमवस्या के दिन दान धर्म के कारे पितरों का तरपन और पिंद डान करने से पुर्वजों की आत्मा को सांधी मिलती है और इस बार जेश्ट माह की अमवस्या 19 मई सुक्रवार के दिन मनाई जाएगी इस दिन सनिदेप की जैनती भी मना जैसे होता है बहुत सारे छिट्रो में ये वरत कोई बात नहीं इस दिन आप भगवान से मापारवती की अराधना पुजा जरूर विधि विधान से कीज़येगा आप चाहे तो पास के मंदिर में जाकर भी आप पूजा कर सकती है घर में भी कर सकती है पर दोनों की एक साथ पूजा जरूर कीजेगा ताकि बट सावित्री ब्रत का जैसे फल है कि बट बिश्की पूजा करते हैं वहाँ पर तो अखंड सुभागे का वर्दान मिलता है तो यह बहुत सुभ है कि इस अमवस्य के दिन सनी दोसों से मुक्ती पाने के लिए आप सनी देव को सरसों का तेल और पित कर सकते हैं लेकिन आज आज हम आपको जाड़ू का महा प्रयोग बताएंगे चले जानते हैं विश्तार से ताकि जीवन की परिशानियों से आप बाहर निकल सके आपको मुक् किनों से बाहर सकते हैं। सबसे पहला प्रियोग तो यह करना है। आप सुबह जब सोकर उठेंगी सबसे पहले तो थोड़ा सा गंगा जल अपने घर के मुख्य दरवाजे पर छीटा डाले दोनों साइट चौकट के दोनों साइट थोड़ा सा मुख्य दरवाजे के बाहर की तरफ इसके बाद आप घर के बाहर ज़ारू तो लगवाते होंगे लेकिन इस दिन पहले ज़ारू ना लगवाकर पहले पानी डाले फिर ज़ारू लगाए क्योंकि अगर किसी ने कुछ किया होगा आपके दरवाजे पर तो वापस से उसी के पास चले जाए और आप सुरक्चित रहे हैं क्योंकि रात के समय निगेटिव इनरजी कुछ ज़्यादा ही घूंगती है और खासकर अमौस्याती थी हो तो ये प्रभाव ज़्यादा हो जाता है और जब उसको पानी आप डाल देते हैं तो वो त्रिप्त होके वहाँ से हट जाती हैं और फिर आराम से आप पूरे दिन क बेहती रहेगी पित्री देवों को परसंद करने के लिए इस दिन विसेश प्रयोग भी किये जाएंगे तो पितर देवों की त्रिप्ति के लिए अमौस्यातिति के दिन विसेश प्रयोग होते हैं और जो विक्ति पित्री देवों की सांती कराता है उन्हें अर्पित करता ह जैसे कि उन्हें उनके लिए तरपन करता है उनके निमित्त दान पुन्य करता है उनके जीवन में कभी कोई परिसानी नहीं आती तो एक छोटा सा प्रियोग कीजिएगा पितर देवों की सांती के लिए क्या करेंगे देखिए आप किसी भी सनिदेव के मंदिर में जाए या फ पितर देवों दूनों की किरपा मिलती है चुकि अमोस्यती थी के दिन अगर आप नई जारू खरिद कर लाते हैं यानि कि तीन जारू आपको लाना है और तीन जारू लाकर आप एक जारू भी ला सकते हैं लेकिन जोड़ों की संख्या में जारू मत खेल दिएगा जैसे कि मंदिर में जाकर इसी जारू से पहले सफाई करें और फिर उस जारू को वहीं पर छोड़के आप भगवान को परणाम करके चले हैं जब भी ये परियोग कीजेगा तो अरली मॉर्निंग कीजेगा एकदम सुबा सुबा जैसे लोग को आपको देखे नहीं टोके नहीं और स योग कर लें तब हनवान जी के मंदिर जाईएगा और सिंदूर और चमेली का तेल मिक्स करके उनको चोलार पीद कीजिएगा जो पुरुस हैं और जो महिलाएं हैं उनको लाल पुस पर पीद करेंगी सनी दोस भी समाप्त होगा जिबन की कष्ट भी परिसानिया भी समाप् को लगता है कि आपके सभी गरह आपके विरुद्ध ही चलते हैं कभी आपको सुखी नहीं मिला कि कई भार इसा होता है हर तरह से आप परिसान है कि तब इस दिन सुख सम्रिद्धी प्राप्त करने के लिए छोटा सा प्रियोग कीजिएगा एक लाल रंग का कपड़ा ले ल में चले जाएं देवी मा मतलब मादुरगा के मंदिर माकाली के मंदिर पास में जो भी मगवान देवी की मंदिर है वहां चले जाएं सितला मंदिर भी जा सकते हैं और वहां पर जाकर रखाईए आपके जीवन के सभी ग्रह दोस्समाप्त हो जाएंगे सुख सम्रिद्धी बढ़ने लगेगा धीरे धीरे आपके घर में धन बढ़्शा होने लगेगी बहुत सिंपल है यानि कि भीमारियां पीछा न छोड़े धन की हानी परिशान करके रखा है हर तरह से आप हार रहे हैं साम के समय लिए सफेद बुस्पले लिजिए और एक जाड़ू को कभी अपने कीचन में मत रखिएगा चाहे जो हो जाए वरना घर के लोग बीमार रहेंगे आर्थिक परिसानी जादा आएगी धन के खर्चे बढ़ेंगे बरकत नहीं होगी इसलिए भूल कर भी कीचन में मत रखिए और नाही जाड़ू बेडरूम में मत रखिए तो चलिए अब हम थोड़ा और आ जाए पूरे मंदी की सफाई करें इसके बाद एक सर्सों के तेल का दिया जला दें और वहीं पर बैठ कर साथ बार हन्मान चलिसा पढ़ें ऐसा करने से पित्री देव परसंद होते हैं जीवन में भौतिक सुक्सुभी धाएं बढ़ जाती हैं घर परिवार में खुजियां आती हैं और मालक्षमी भी किरपा बरसाती हैं अब अमोस्यतिती हैं तो बहुत सारे प्रियोग होंगे ऐसे में एक बात हम आपको बता दें अपने घर की जब आप सफाई करवाईएगा चुकि सनीवार का दिन है तो आप जाडू लगाने के पहले घर के मुखे दरबाजे पर पानी डाल दीजिएगा और उसके बाद जाडू लगाईएगा धो देने से क्या होगा अगर किसी ने कुछ किया होगा तो वह धुल जाएंगे हट जाएंगे या फिर वापस उसी के पास चले जाएंगे और घर की सफाई में आप फिटकरी मिलेवे पानी जो नमक है उस को सकती है और जो गरीब बेक्ति उनको भी खोने पीने की बस्तूं का आफ दान कर सकते हैं जीवन में अनन धन की कमी बस्तर की कमी कभी नहीं हो आप कई बार क्या होता है आपको अपना मकार नहीं है आप परिशान है है ऐब के पास जौब नहीं है परिशान है एक चृषड विष्णु मालक्ष्मी या राधा कृष्ण का मंदिर है तो वहां पर जाकर मंदिर के वहां पर आप सतरंगी धोजा लगवादें और एक जारू भी वहां रखाएं ऐसा करने से धन की मुश्किलें दूर होती है नौकरी बेपसाई की समस्या भी दूर हो जाती है तो सिंपल स है उसको आप मत लगवाईए लिए कि हनमान जी के मंदिर में वैसे आप अगर जंडा लगवाते हैं तो क्या होता है ना अपना मकान भूमी भवन बनने के योग बनने लगते हैं तो पित्री देवों की त्रिप्ति के लिए गरीब बैक्तियों को आप खिर पुरी भी खिला पाइंगे इस लिए किसी बैक्ति को भूल कर भी जारू ना दे चाहे वो नया हो या पुरा ना जब भी दान करना हो पास के मंदिर में करें आप अपने गरहों को अपनी सुविधा अनुसार भी परियोग करें तो बढ़िया रहेगा और जब भी कहीं भी आप मंदिर में ज जारू को खड़ा करके मत रखिएगा नहीं तो फिर आपके जीवन में मुस्किलें बढ़ेगी घर में भी जारू खड़ा करके नहीं रखना चाहिए और जारू को कभी भी खुले आकास के नीचे भी रात में नहीं रखना चाहिए नहीं तो जीवनी में धन की समस्या अगर आप जारू का जैसे की तुट फुट गया जारू पुराना हो गया है तो तुरंत उसको बहार निकालने घर से उस जारू को यूज ना करें वरना धन भी आपका यूही बरबाद होता रहेगा तो इस बात को आपको समझना होगा चोटी चोटी बातों का ध्यान रखिए जब आप सुवह में घर की शफाही कीजीेगा तो मक्री के जाले जरूर उतारिए 1 जहारू मत फेक चयेगा आप जो खर से बाहर लेकर जाईए और मक्री के जाले को बाहरर में फेक दें निकालकर और जाड़ो को भोने फिर घर लिक आजाए तो मक्रीक जाले के साथ परेसा स्काइब जरू कीजिए